हेलो गाइस, कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग video लेके आ गया हूं। तो गाइस आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप realme 5 Pro की camera setting किस तरीके से ठीक कर सकते हो। तो गाइस आज की ये video काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो गाइस video को बिना स्किप किए video को पूरा देखें। अगर video अच्छी लगे तो video को एक लाइक कर देगा, चैनल पे नहीं हो तो channel subscribe कर बेल आइकन प्रेस करना है, क्योंकि आपको इस चैनल पर आगे भी इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी। और frainds अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें Instagram पर पूछ सकते हो। मेरी Instagram की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए गाइस आज की video करते स्टार्ट। तो गाइस camera setting thik करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली जाना है अपनी फ़ोन की सेटिंग में। जैसे ही आप अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाओगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब गाइस आपको यहाँ पे करना क्या है वो चीज़ आपको यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देखना है, सारी सेटिंग आप लोगों को बिल्कुल ध्यान से समझना है। तो गाइस camera setting thik करने के लिए आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर जाना है। नीचे की ओर जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। आपको सिंपली एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस अब गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट। अब गाइस आप सोच रहे होंगे कि ये फोन को रीसेट करना बताएगा, तो गाइस आपको फोन को रीसेट नहीं करना है, आपको ओनली एक सेटिंग करनी है इसमें बस। आपको फोन को रीसेट बिल्कुल नहीं करना है। आपको सिंपली यहाँ पे रिलाल डाटा पे क्लिक करना है और गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली। आपको सिंपली रीसेट सिस्टम को, जो आपका फ़ोन का सिस्टम है उसको रीसेट करना है। इस रीसेट करने से नहीं आपका कोई फोटो डिलीट होगा, नहीं video डिलीट होगा, नहीं कुछ भी डिलीट नहीं होगा। आपका जो सिस्टम है ओनली वो रीसेट होगा। और गाइस जैसे ही आप इस सेटिंग को करोगे आपकी जो camera setting है वो एकदम से ठीक हो जाएगी। तो गाइस आप इस सेटिंग को कर सकते हो, काफ़ी अच्छी सेटिंग है। तो गाइस आज की video में बस इतना ही। अगर video पसंद आई हो तो video को like Kar दें, अगर चैनल पे नहीं हो तो channel subscribe कर बेल आइकन प्रेस कर लें।